अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो में हम लोगों ने ईटिंग डिसऑर्डर्स देखे, आज हम देखते हैं Dissociative disorders. Dissociative का जो लफ्जी मतलब होगा वो है कता ताल्लुकी या ला इल्मी। वो कता ताल्लुकी या ला इल्मी किसी भी चीज़ से हो सकती है। तो अगर Dissociative disorders देखें, डिसऑर्डर्स का ग्रूह है Dissociative disorders में, जिसमें क्या होता है, एक इंसान अपनी शिनाख्त, याददाश्त और अपना शऊर जो है ना बिल्कुल खो देता है और उस पर एक जो है पूरी उसकी शख्सियत जो है बदल के रह जाती है और और की और शख्सियत बन जाती है। फिर अगर अमूमन देखें तो हम जानते हैं कि हम कौन हैं, कहाँ रहते हैं और क्या करते हैं। उसके अलावा हमें हमारी जो पिछली यादें हैं, पिछले दिनों की, हफ्तों की और महीनों और सालों की यादें, कुछ कुछ यादें हमारे दिमाग में होती हैं और हमें पता होता है कि हम क्या कर रहे हैं। लेकिन जब Dissociative disorders के जो लोग हैं वो बिल्कुल ही अपनी जो उसकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी है उसे भूल जाते हैं तक, और फिर एक मुनफरिद हद तक वो इसमें खो से जाते हैं। फिर हम देखते हैं डिसोसिएटिव डिसऑर्डर की क्लासिफिकेशन। डी एस एम फाइव के अकॉर्डिंग हमारे पास मेजर जो Dissociative disorders हैं उनमें है dissociative identity disorder, dissociative amnesia, depersonalization या डी रियलाइजेशन डिसऑर्डर। पहले हम देखते हैं डिसोसिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर्स। अब डिसोसिएटिव आइडेंटिटी disorders में क्या है, इंसान की जो एक से ज़्यादा जो शख्सियात हैं उन पे हावी हो जाती हैं। ये शख्सियात दो या दो से ज़्यादा भी हो सकती हैं। ऐसी शख्सियत एक दूसरे से ना सिर्फ मुख्तलिफ बल्कि बिल्कुल जो है ना मुतज़ाद होती हैं। अब वो जो बदली हुई शख्सियत है वो कोई भी हो सकती है, वो किसी भी एज की हो सकती है, किसी भी जेंडर की हो सकती है। हाँ वो मर्द है हो सकती है, हाँ वो औरत हो सकती है, या जो उन्हें पसंद होता है वो कोई भी शख्सियत हो सकती है जो दूसरी शख्सियत होती है बदली हुई। फिर हर शख्सियत जो है आज़ादाना तौर पर अपना इजहार करती है। अगर फ़र्द पर दो शख्सियत तारी हों तो एक बुनियादी शख्सियत बन जाती है और दूसरी क्या होती है, सानवी शख्सियत होती है। जब वो जब दो या दो से ज़्यादा शख्सियत फ़र्द पर तारी होती हैं तो क्या होता है, एक शख्सियत ही बुनियादी शख्सियत रहती है और दूसरी क्या बन जाती है, सानवी शख्सियत बन जाती है। दूसरी क्या होती है, सानवी शख्सियत बन जाती है। अब इन शख्सियत की, की वजह से क्या होता है कि इंसान की जो अपनी एक बुनियादी शख्सियत की जितनी भी इवेंट्स हैं, जो कुछ भी उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन है, वो सारा कुछ जो है ना उसे याद नहीं रहता। आम याददाश्त से जो है ना वो हटके है बिल्कुल।
और एक इंसान की जो मेन शख्सियत होगी वो बदली हुई शख्सियत से बिल्कुल मुख्तलिफ होगी और उस वो इंसान बिल्कुल नहीं जानता होगा कि क्या है। अब डिसोसिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर्स को हम मल्टीपल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स भी कहते हैं। डिसोसिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर का जो कॉन्सेप्ट है ना, वो बड़ा बेबुनियाद सा कॉन्सेप्ट है, क्योंकि इस तरह के लोग ज़्यादातर इस दुनिया में हैं ही नहीं हैं। तो कुछ जो प्रोफेशनल्स हैं वो तो इस चीज़ को मानते ही नहीं हैं, वो उसकी वो कहते हैं कि हमने इसकी जो तशख़ीस है वो ही नहीं ठीक की। फिर जो अक्सर जब Dissociative disorders हैं, क्या होता है, बचपन के बहुत ख़राब सदमात की वजह से एक इंसान जो है बड़े होके अलग जो शख्सियात है वो अपना लेता है। फिर हम देखते हैं Dissociative Amnesia. अमनेजिया जो है वो ग्रीक वर्ड से निकला, ए ए का मतलब होगा नॉट, नहीं, और दूसरा है मेंस्थीया, तो मेंस्थीया का मतलब हमारे पास होगा टू रिमेम्बर या याद रखना। तो ओवरऑल इसका मतलब होगा कि बिल्कुल भी याद ना रहना, भूल जाना। अब इस डिसऑर्डर में क्या होता है कि एक जो इंसान है उसकी वो अपनी अहम और ज़ाती मालूमात दोहराने के काबिल नहीं रहता। अमूमन ये कब होता है, जब इंसान की को कोई दर्दनाक हादसा आया हो या कोई सदमा मिला हो, तो वो क्या करता है, याददाश्त की कमी का शिकार हो जाता है। फिर ये मालूमात जो है मुस्तकिल तौर पर ज़ाया नहीं होती, लेकिन फ़र्द इन्हें दोहरा भी नहीं सकता। अब ये जो रिद्द अमल है, ये जो रिस्पॉन्स है फॉरगेटिंग से बहुत मिलता जुलता है, लेकिन ये आम फॉरगेटिंग जैसा बिल्कुल नहीं है। फिर जी हमारे पास Dissociative Amnesia की पांच टाइप्स हैं, जिनमें है पहली आती है लोकलाइज्ड एमनेजिया। इसमें क्या होता है, इंसान थोड़े वक्त के लिए आ, कुछ इवेंट्स को, आ, कुछ चीज़ों को भूल जाता है जो कि सदमे से रिलेटेड होती हैं। जैसे कि अगर एक इंसान का बहुत क्लोज और बहुत प्यारा शख्स उससे बिछड़ जाता है, उसकी डेथ हो जाती है, तो क्या होता है, वो उतना सा जो वाकया है वो उतना सा वाकया बिल्कुल उसकी याददाश्त से चला जाता है, उसे कहते हैं लोकलाइज्ड एमनेजिया। फिर आता है सिलेक्टिव एमनेजिया। जितना भी हमारे पास वाक़ये हो रहे हैं कि एक महसूस जो सदमे से रिलेटेड वाक़या होता है ना, वो इंसान के दिमाग से निकल जाता है, बाकी आगे पीछे जो उस वाक़ये में हुआ वो याद रहता है। जैसे कि अगर एक फ़ौजी देखें, वो क्या करता है, वो जंग के बाकी सारे वाक़या तो याद रखता है, लेकिन उस जंग में उसके एक दोस्त की मौत होती है, वो अपनी दोस्त की मौत जो है वो याद नहीं रख पाता, इसे सिलेक्टिव एमनेजिया कहेंगे। फिर आता है हमारे पास जनरलाइज्ड एमनेजिया। ये बहुत कम देखने में आती है, लेकिन इसमें क्या होता है, इंसान जो है अपनी गुज़िश्ता ज़िंदगी के तमाम वाक़यात और हालात जो है वो भूल जाता है। वो हर चीज़ उसके ज़हन से निकल जाती है, उसका क्या नाम था, वो कहाँ रहता था, उसके दोस्त अहबाब कौन से थे, वो बिल्कुल भूल भाल जाता है।
फिर हम देखते हैं कंटिन्यूअस अमनेशिया। कंटिन्यूअस अमनेजिया में क्या होता है, सदमे से लेके अब तक के जो वक्त की यादें हैं वो उसे भूल जाती हैं और उससे पीछे सदमे से पहले जितनी भी यादें हैं वो उसे याद रहती हैं, सदमे से बाद से अब तक की जो यादें हैं वो उसे बिल्कुल भूली होती हैं। फिर आता है सिस्टमेटाइज्ड अमनेजिया। इसमें क्या होता है, इंसान की याददाश्त ख़त्म होती है कुछ लोगों के बारे में, कुछ महसूस लोगों के बारे में इंसान की जो याददाश्त है वो ख़त्म हो जाती है। जैसे कि कोई भी वो फैमिली हो सकती है, कोई भी वो खास शख्स हो सकता है जिसके बारे में उसकी जो याददाश्त है वो ख़त्म हो जाती है। अब समटाइम जो अमनेजिया है वो क्या होता है, घंटों के लिए होती है या समटाइम्स वो बहुत ज़्यादा जो है सालों तक भी चली जाती है। अचानक से फिर क्या होता है, पिछली यादें याद आना शुरू हो जाती हैं या इनको जो है ठीक करना बहुत मुश्किल होता है। एक सब टाइप है Dissociative Amnesia की, डिसोसिएटिव फ्यूज। तो फ्यूज जो एक लफ्ज़ है वो लतीनी ज़बान से निकला है, फ्यूजरी से निकला है, जिसका मतलब है फ्लाइट। इसमें क्या होता है, याददाश्त का खात्मा ज़्यादा शिद्दत से होता है। फिर क्या है, फर्द याददाश्त फ़ौरन, जो एक इंसान की याददाश्त फ़ौरन चली जाती है और वो अपना घर बार छोड़ देता है और एक नई शख्सियत अपना लेता है, नया नाम, नया घर बार वो नई तरीके से अपना लेता है, वो हर चीज़ छोड़ छाड़ के चला जाता है, नई नौकरी भी ले लेता है। अब ये फ्यूज जो है ज़्यादातर तब आता है कि जब इंसान को बहुत ज़्यादा दबाव हो और बहुत ज़्यादा एंजाइटी का शिकार होता है। फिर बहुत अरसे के बाद, महीनों सालों के बाद उसे वो पुरानी जो याद है वो फिर आती है, फिर वो अपनी पुरानी शख्सियत में वापस आ जाता है। फिर हम देखते हैं डीपर्सनलाइजेशन। डीपर्सनलाइजेशन में क्या है कि जो एक फ़र्द है वो अपनी ज़ात का को बिल्कुल नहीं पहचान पाता और अपना शनाख्त करने के काबिल नहीं रह पाता। इस डिसऑर्डर में कोई हाफजे की कोई ऐसी खराबी तो नहीं होती, लेकिन दूसरे किस्म में मौजूद होती हैं, जैसे कि ज़हनी उलझनों और दुखों में गिर कर फ़र्द जो है अपनी ज़ाती शनाख्त को खो देता है। फिर क्या है जी, जो एक इंसान है वो ये महसूस करता है कि उसकी जो रूह है कहीं और चली गई है और इसका जिस्म यहीं पे रह गया है। फिर वो जो शख्स है वो अजीबो गरीब शिकायत करता है, वो कहता है कि कोई और रूह है जो मेरे अंदर आ गई है, मैं वो नहीं हूँ जो था। वो फिर कहता है कि जी मैं इंसान नहीं हूँ, मैं रोबोट हूँ, या कभी ये समझता है वो किसी और दुनिया में चला गया। वो अपनी शनाख्त को बिल्कुल खो ही देता है इसमें। और कभी कहता है इसकी आवाज़ गुम हो गई है, या फिर क्या कहेगा कि उसके जिस्म पर उसका कोई इख्तियार नहीं। इस तरह की बहुत सी ऐसी बहाने लगाएगा कि वो अपना आप बिल्कुल जो है ना ख़त्म कर देता है। इसका जो दौरानिया बड़ा मुख्तसिर सा होता है, लेकिन समटाइम्स जो है तवील भी हो सकता है।
ये एक बहुत ही पेचीदा किस्म का मर्ज़ है और वो इंसान जो है बिल्कुल ही हकीकत में रहता ही नहीं और हमेशा वो क्या है आ, ऐसे ख्वाबों की ही हालत में ही रहेगा और एक रियलिटी से बिल्कुल हट के बातें करता है ऐसा शख्स। आज की वीडियो हमारी यहीं पे ख़त्म होती है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो, लाइक करें, शेयर करें और मज़ीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, Mental Health Tv के नाम पे है जो।